हेलो एंड वेलकम तो ग्लोबल जीनियस और्गनियेशन माई नम इस जंकित और आज हमारे साथ सिवान के एक और फेकल्टी जुड़े हुए है तो आये सर से बात करते हैं कि सर का नाम क्या है कौन सा सब्जेक्ट सर पढ़ाते हैं and most importantly सर के पास कितने years of teaching experience है so over to सर सबसे पहले सर आप ये बताइए कि आपका क्या नाम है और आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं hello everyone मैं सहजाद अक्तर और actually मैं साइन्स पढ़ाता हूँ और बहुत जल आप लोग के समक्स GGO प्लेटफॉर्म पे साइन्स लेकर आने वाला हूँ definitely जैसा कि सर ने बताया कि सर का नाम सहजाद अक्तर है और हमारे इस GGO प्लेटफॉर्म के प्राइम एजुकेटर के रूप में सर जुट चुके हैं और सर ने बताया कि सर यहां पे साइन्स पढ़ा रहे होंगे सो यह सब यह जानने के बाद हम लोग बढ़ते हैं next question के तरफ कि सर के पास कितना years of teaching experience जैसा कि आप सभी को पता है कि GGO प्लेटफॉर्म पे कोई भी teachers हो at least three plus years of teaching experience होना चाहिए तो क्या सर उस criteria को fulfill करते हैं तो सर आप यह बताये कि आप आपके पास कितना plus years of teaching experience है actually तक्रीबन हम 2013 से पढ़ा रहे हैं और लगभग मेरा 7-8 साल हो गया पढ़ाते हुए all right तो जैसा कि सर ने बताया कि सर 2013 2013 2013 से पढ़ा रहे हैं इसका मतलब 7-8 साल का सर के पास teaching experience है जो कि definitely three plus years of teaching experience की criteria को fulfill करता है और इसके बाद यह जानने के बाद मैं यह जाना चाहूंगा कि सर आपको जब इस GGO platform के बारे में पता चला तो why did you choose हमारे आपने इस platform को क्यों choose किया what is the reason behind joining GGO as a prime educator सबसे पहले कि अभी हम पढ़ा रहे हैं अपने rural area में लेकिन वहाँ पर हम कुछ खास बचों को ही guide कर पा रहे हैं हमारे पास जो experiences है हम कुछ खास बचों को ही दे पा रहे हैं लेकिन GGO कैसा platform है जिसके जरिए हम अपना experience को बहुत सारे बचों को share कर सकते हैं यानि इस प्लेटफॉर्म के जरिए हम इंडिया लेबल पर पढ़ा सकते हैं सो यही this is the power of this platform मैं यह बताना चाहूंगा कि GGO क्या है और कैसे हम इसका working process क्या है तो GGO एक global learning platform है जहां पर कोई भी student कोई भी skills सीखना चाहे वो सीख सकता है अभी academics syllabus cover कराया जा रहा है और at the same time mastering public speaking यानि कि लोगों से कैसे बात करते हैं प्रब्रिक से कैसे बात करते हैं वो सिखाया जा रहा है 13 days fitness challenge जिसमें कैसे healthy lifestyle जीते हैं उसका हम लोग के जो fitness guru है उनके द्वारा सिखाया जा रहा है और academic study तो definitely हो रही होंगी और इसके साथ मैं यह भी बताना चाहूंगा कि अगर कोई भी teacher है कोई भी educator है वो अपने rural areas में ही पढ़ा पा रहे हैं तो उनका more than welcome is Jiju platform पे हम लोग का joining procedure है वो आ करके समझ सकते हैं और Jiju को as a prime educator जोइन कर सकते हैं at the end मैं यह जानना चाहूंगा सर अगर आपके पास कोई message हो कोई आप कुछ कहना चाहते हैं तो please feel free to share सबसे पहले मैं जीजियो के established के लिए अंकित सर को धन्यवाद देता हूं क्योंकि यह जो जीजियो है सीवान के लिए आइधिंक एक revelation लेकर आने वाला है क्योंकि सीवान या फिर बिहार में जो भी rural areas में teachers पढ़ाते हैं उनको सही platform नहीं मिल पाता है ताकि वो अपना experience पूरे global level पे अपना share कर सके लेकिन इस platform के आज आने के चलते हैं जो भी rural areas के teachers हैं वो अपना experience global level पे share कर सकते हैं और actually हम चाहेंगे कि बहुत जल मेरा science का वीडियो जाने वाला है तो खास करके इस हात्रों से request है कि मेरा science के videos देखें अगर आपको better लगता है तो please उसको enroll करें और उसको अलाब उठाएं धन्यवाद okay with this we are going to end this interview and let's go global go genius with global genius organization thank you very much okay झाल झाल झाल